नमस्कार दोस्तों, मैं Muni Vikrant Sharma, Aadhar ICS के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। UPPCS pre examination 2015 general study paper one के इकोनॉमिक सेक्शन का आज हम एनालाइज करेंगे। तो 15 टोटल क्वेश्चंस इकोनॉमिक्स से आए हैं। जो करंट से रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं वो हम यहाँ छोड़ देते हैं क्योंकि उनकी रिलेवेंसी अब इतनी नहीं रहती। ठीक है, करंट के लिए आपके अलग से हम सेट डाल देंगे, आपको सेट देंगे, आपको बताएंगे 25 या 30 क्वेश्चन के पॉइंटर्स आपको देंगे जो कि आपके एग्जाम में क्वेश्चंस जहां से आएंगे 2024 की परीक्षा में। तो चलिए इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना शुरू करते हैं जो 15 क्वेश्चन आए हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत में तेल की कीमतों का निर्धारण करता है? तो तेल की कीमतों का निर्धारण कौन करता है? चार ऑप्शन, वित्त मंत्रालय, संबंधित राज्य सरकार, पेट्रोलियम मंत्रालय या तेल कंपनियां। राइट आंसर है डी, तेल कंपनियां। नेक्स्ट क्वेश्चन, अणुशक्ति विद्युत निगम लिमिटेड एक संयुक्त उपक्रम है भारतीय परमाणु ऊर्जा निगम और किसका? तो किसका है? एनएमडीसी का, एनएचपीसी का, बीएचईएल का या एनटीपीसी का? तो राइट आंसर होगा डी, एनटीपीसी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन फसलों के निर्धारण, फसलों के न्यूनतम समर्थन मूल्य यहां पर होगा। निम्नलिखित में से कौन फसलों के न्यूनतम समर्थन मूल्य के निर्धारण संबंधी संस्तुति करता है? भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, नाबार्ड, कृषि लागत एवं कीमत आयोग या भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान। तो इसका राइट आंसर होगा सी, कृषि लागत एवं कीमत आयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीएसई ग्रीनेक्स में कितनी कंपनियां शामिल हैं? 25, 40, 50, 100। राइट आंसर होगा ए, 25। नेक्स्ट, नालंदा परियोजना किस मंत्रालय की परियोजना है? संस्कृति, मानव संसाधन विकास, अल्पसंख्यक मामले या विदेश? राइट आंसर सी, अल्पसंख्यक मामले। कांडला निम्न में से किस लिए प्रसिद्ध है? तो कांडला आपसे पूछा गया है गुजरात, जलपोत भंजन उद्योग के लिए, हीरा काटने और पॉलिश करने के लिए, निर्यात प्रसंस्करण के लिए या परंपरागत कला एवं शिल्प केंद्र। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सी, निर्यात प्रसंस्करण के लिए। नेक्स्ट, निम्न में से किसके लिए उद्यमी हेल्पलाइन स्थापित की गई है? सूक्ष्म लघु, लघु एवं मध्यम उपक्रमों के लिए, बड़ी पूंजी वाले उद्यमों के लिए, महिला उद्यमियों के लिए या कृषि में प्रौद्योगिकी का प्रयोग करने वाले कृषकों के लिए। राइट आंसर होगा इसका ए, सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उपक्रमों के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित वक्तव्यों पर विचार कीजिए तथा कूट के माध्यम से सही उत्तर चुनिए। तो स्टेटमेंट है, आर्थिक विकास के लिए एक बहुआयामी उपागम की आवश्यकता होती है। क्या है स्टेटमेंट? आर्थिक विकास के लिए एक बहुआयामी उपागम की आवश्यकता होती है।
और कारण, वर्तमान सरकार मुख्यतः सूक्ष्म आर्थिक केंद्रों पर कार्य कर रही है। तो इसका ए और आर दोनों सही है, आर ए का सही स्पष्टीकरण है, ए और आर दोनों सही है और आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। ए सही है, आर गलत है, ए गलत है, आर सही है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सी, ए सही है, आर गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नगरीकरण के कारणों के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए तथा नीचे दिए कूट से सही उत्तर चुनिए। क्वेश्चन दोबारा, नगरीकरण के कारणों के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। तो क्या कहा है इसमें? ग्रामीण से नगरीय क्षेत्रों में प्रवास की ऊंची दर, शहरों में शैक्षणिक संस्थाओं की बढ़ती संख्या, औद्योगिकरण की ऊंची दर और चौथा है ग्रामीण क्षेत्रों में ऊंचा जीवन स्तर। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए। ये आपको पता है कि ग्रामीण क्षेत्रों में ऊंचा जीवन स्तर, इस पढ़ते ही समझ में आ रहा है कि ये ऑप्शन नहीं होगा। तो राइट आंसर क्या है? एक, दो, तीन, तीनों सही है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन भारत में सबसे बड़ी मशीनीकृत खान है? सबसे बड़ी मशीनीकृत खान रत्नागिरी खान, जयपुर खान, सुंदरगढ़ खान या बैलाडीला खान? तो राइट आंसर होगा डी, बैलाडीला खान। नेक्स्ट, 1944 में गांधीवादी योजना को किसने प्रतिपादित किया? 1944 में गांधीवादी योजना किसके द्वारा दी गई थी? एनआर सरकार, कस्तूरी भाई लाल भाई, जयप्रकाश नारायण या श्रीमन नारायण अग्रवाल? तो राइट आंसर होगा D, Shriman Narayan Agarwal. Next question, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। डब्ल्यूटीओ भुगतान संतुलन में संतुलन को ठीक करने के लिए वित्त प्रदान करना, आईएमएफ सामान्यतः व्यापार के मात्रात्मक प्रतिबंधों के उपयोग को निषिद्ध करना, सार्क नम्य ऋणों की स्वीकृति, आईडीए दक्षिण एशियाई देशों के बीच सहयोग को बढ़ावा। तो ये इस तरह से ऑप्शन इसमें दिए गए हैं। जो इसका सही है वो है सी, दो एक चार तीन। देख लेते हैं क्या होगा। डब्ल्यूटीओ इसका है दो, सामान्यतः व्यापार में मात्रात्मक प्रतिबंधों के उपयोग को निषिद्ध करना, आईएमएफ का एक, भुगतान संतुलन में संतुलन को ठीक करने के लिए वित्त प्रदान करना, सार्क का चार, दक्षिण एशियाई देशों के बीच सहयोग को बढ़ावा देना, आईडीए तीन, नम्य ऋणों की स्वीकृति। तो राइट आंसर क्या है इसका? सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस आर्थिक सर्वेक्षण में पहली बार धारणीय विकास और जलवायु परिवर्तन का अध्याय जोड़ा गया?
दो हज़ार चार पाँच, ग्यारह बारह बारह तेरह तेरह चौदह। तो किसमें जोड़ा गया था धारणीय विकास और जलवायु परिवर्तन का अध्याय प्रथमतः? आंसर होगा बी, दो हज़ार ग्यारह बारह। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस राज्य में टिन अयस्क का भंडार है? टिन अयस्क का भंडार असम, जम्मू कश्मीर, छत्तीसगढ़ या पश्चिम बंगाल? राइट आंसर होगा सी, छत्तीसगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने वर्चुअल क्लस्टर्स वेब पोर्टल प्रारंभ किया है? सूचना प्रौद्योगिकी विकास विभाग या सूक्ष्म लघु मध्यम उपक्रम मंत्रालय, मानव संसाधन विकास मंत्रालय, वाणिज्य मंत्रालय। तो राइट आंसर होगा बी, सूक्ष्म लघु और मध्यम उपक्रम मंत्रालय। ये आपके क्वेश्चंस इकोनॉमिक्स के जो 2015 की परीक्षा में पूछे गए थे वो कंप्लीट होते हैं। इस इन सेट्स को अधिक से अधिक अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी लाभ मिले। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। कोई क्वेरी है, कुछ जानना चाहते हैं तो कमेंट कीजिए। कोई ऐसा टॉपिक जिस पर आपको वीडियोस की रिक्वायरमेंट है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। हमसे जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मुलाकात होगी।